देखिए आपने बिल्कुल ठीक कहा कि झूठ से पर्दा उठा दिया है, क्योंकि हर एक हफ़्ते वो एक नया झूठ बोलते हैं बेचारे, और वो, अग, वो उसी दिन या अगले दिन पंक्चर हो जाता है। अब जैसे पिछले हफ़्ते इन्होंने निर्मला सीतारमन ने कहा कि साहब हमारे इसलिए हमने 126 प्लेन नहीं खरीदे और ये सिर्फ़ 36 खरीदे क्योंकि एयरफोर्स के पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था। अरे मतलब इससे कोई गधे पने की चीज़ हो सकती है क्या? अभी प्लेन तो अभी नहीं आ रहे थे 2022 में आ रहे थे। और आप एक लाख बीस हज़ार करोड़ पहले एस्टिमेट पर एक लाख बीस हज़ार करोड़ एक एक रेलवे लाइन अहमदाबाद से बॉम्बे तक ले जाने के लिए आप खर्च सकते हैं। एक मूर्ति पर 3500 करोड़ खर्च सकते हैं। अपने एडवर्टीजमेंट पर प्रधानमंत्री 4000 करोड़ खर्च सकते हैं। और एयरफोर्स को जो प्लेन चाहिए उन के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर आप नहीं बना सकते पाँच छह सालों में। मगर अच्छा फिर अब ये था कि साहब नहीं हमने तो रिलायंस का रिलायंस का तो नाम ही हमें पता नहीं। अच्छा क्या नाम है? कौन सी कंपनी है? निर्मला सीतारमन कह रही थी। अब उनके राष्ट्रपति ने जिनको प्रधानमंत्री इतनी अच्छी तरह जफ्फी डाल रहे थे, आगे से ही नहीं, पीछे से भी। वो बेचारा खड़ा है, पीछे भागकर उसको पकड़ लिया। इतने यार दोस्त थे। तो उन्होंने अब कहा कि भाई हमें तो कोई इसमें चॉइस ही नहीं रही थी। हम कुछ कर ही नहीं सकते थे क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने एक आदमी पेश किया कि भाई यही होगा इंटरमीडियरी। तो अब और उस कंपनी के बारे में भी आप जानते हैं, कभी हो ही नहीं सकता था कि डेसॉल्ट जैसी कंपनी ऐसे, ऐसी कंपनी को, अनिल अंबानी की कंपनी को चूज़ करे। उसका कोई तजुर्बा नहीं है, डिफेंस कुछ भी तजुर्बा नहीं है। वो उस समय उनकी जो ग्रुप था वो एक लाख इक्कीस हज़ार करोड़ के ऋण में डूबा हुआ था। ये जो कंपनी उन्होंने कुछ खरीदी थी किसी से, वो भी अब इंसॉल्वेंसी को चली गई थी। उन्होंने पाँच वेसल्स बनानी थी इसकी नेवी के लिए, उन पर भी डिस्प्यूट हो गई, वो भी नहीं बना सके। तो कोई एक्सपीरियंस ही नहीं था। ऐसी कंपनी को, ऐसी डेट रिटर्न कंपनी को क्या डेसॉल्ट जैसी कंपनी अपना पार्टनर बनाती बिना किसी के दबाव के? तो इसीलिए ओलांद ने जो खुलासा किया है, अब ये बेचारी सरकार भाग रही है कि भाई अनिल अंबानी से कुछ कहलवाओ, डेसॉल्ट से कुछ कहलवाओ, फ्रेंच गवर्नमेंट से कुछ कहलवाओ कि किसी तरह ये ये ओलांद का जो एक्सप्लोसिव स्टेटमेंट है वो किसी तरह पीछे कर दिया जाए। तो ये एक ही एक ही चीज़ हो रही है कि वो हर एक उनका झूठ वो उन्हीं को बाँध रहा है।
जी नहीं तो बहुत अच्छा कि भाई अपनी, अपना दृष्टिकोण वो स्पष्ट करें कंट्री के सामने और क्या वो रिविजन्स हो रही हैं या क्या वो जो कॉर्नर्स थे, कोने थे, तेज तीखे कोने थे, उनको कैसे वो स्मूदन कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। मगर पहले तो ये देखना पड़ेगा कि जो जो उन्होंने कहा है उसका ग्राउंड पर, धरती पर क्या असल होता, असर होता है। क्या वो जो एक्सट्रीमिज्म आज निकली है, उभरी है, फटी है देश में, क्या वो धीमी होती है कि नहीं? दूसरी चीज़ ये है कि आज के जैसे आपने संदर्भ में कहा, तो मैं मोहन जी जिनको मुझे, मुझे मैं उनको बहुत प्रिय समझता हूँ और वो उनसे मेरी एक गुजारिश है कि वो ये भी हमें बतलाएँ कि क्या उनने संस्कृति के बारे में बात की, हमारी परंपरा के बारे में बात की, हमारे धर्म के बारे में बात की, तो उस धर्म, उस संस्कृति, उस परंपरा में सत्य का भी कोई स्थान है कि नहीं? सत्य में विजयते ना नृतम, ये एक वैदिक परिभाषा है कि नहीं, वाक्य है कि नहीं? तो आप अपने ये जो प्रचारक ऊपर रखे हुए हैं, प्रधानमंत्री, इन सबको आप बतलाइए कि भाई कुछ मुँह तो खोले, कुछ इस चीज पर सच तो बोले। इतनी बार झूठ बोलना क्या ये हमारी संस्कृति में है? तो मेरी मोहन जी से पर्सनल अपील होगी कि साहब आपने इतनी अच्छी चीजें बतलाई हैं हमको हमारी संस्कृति के बारे में, सत्य पर भी कुछ जोर दीजिए और इनको ये जो, जो आपके सब ये प्रचारक हैं जो सरकार में हैं उनको उनको प्रतिबद्ध कीजिए कि वो सच बोलें ऐसी, क्योंकि ये सियासत का की बात नहीं है, पॉलिटिक्स की बात नहीं है, ये राष्ट्र की बात है, राष्ट्र के की सुरक्षा की बात है। इसलिए उन्हें आप प्रतिबद्ध कीजिए कि भी वो सच बोलें, जैसे ये डील है अनिल अंबानी वगैरह, इन सब चीज़ों पर ये आपका कर्तव्य है मेरी आँखों में। सर मीडिया को क्या कहें कि इतना ज़्यादा मीडिया तो अब सरकारी टट्टू बन चुका है, तो वो हमारा काम नहीं है। हमारा काम है, और ये भी नहीं कि जैसे वो ग्रास हॉपर होता है या तितली होती है, एक फूल से दूसरे फूल तक चलती जाए, उड़ती जाए, फुदकती जाए। हमारा काम है कि मगरमच्छ बनना, किसी की टांग मुँह में आ जाए तो उसे कभी छोड़ना ही नहीं। तो इसलिए मेरी मेरा मेरी गुजारिश है मीडिया से कि आप इन चीज़ों पर जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित हैं, उन पर आप गहराई से सोचिए, हर एक डॉक्यूमेंट को पढ़िए और फैक्ट्स और निकालिए। और जैसे कि अब फ्रांस में से चीज़ उभरने लगी है, हमारे जो पेपर हैं वो फ्रेंच पेपर से कोलैबोरेट करें। उस उस समय बोफर्स के टाइम पर हमने स्टॉकहोम का एक बहुत फ़ेमस पेपर था एक्सप्रेशन, उनके साथ कोलैबोरेशन की, उससे बहुत फ़ायदा हुआ, उससे बहुत चीज़ें निकली। इसलिए हम भी उनकी वेबसाइट से, उनके इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स से, उनके बड़े बड़े पेपर से कोलैबोरेट करें और सच निकालें। सर, मोदी जी तक तो आज तक हम पहुँच नहीं सकते, हम तो चाय वाले भी नहीं हैं कि भी हम उन तक पहुँचे। मगर हाँ, मेरी उनसे गुजारिश है जो कि मैंने मजीद मेमन से सुनी इधर बॉम्बे में एक मीटिंग में, वो है कि ए रहनुमा, जो हमारे गाइड हैं, प्रधानमंत्री हैं, ए रहनुमा करीब तो आ, नज़र तो मिला, मुँह तो खोल, जवाब तो दे, कारवां को लूटा किसने बता तो दे। तो मोदी जी के लिए तो मेरी यही गुजारिश है, यही पंक्तियाँ हैं।
द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।